हेलो फेरेंड्स, वेल्टम टू एम्स, अलफा इंस्टिटूट अफ मैथेमेटिकल साइंसिस आपको पता है कि हमने एक्षट की सीरीज स्टार्ट कर रखी थी कल हमने क्या किया था एक्षट टीजी टी के जो हमारे पास मेंशुरेशन के फोर्मलाज होते हैं वो हमने कर पड़े थे कि वो क्या-क्या होते हैं अगर आप उनको याद कर लोगे तो उसको उसकी अपोर्डिंग आपके फोर तो फाइफ मार्क्स मिंस आप इसीली उन कोश्टिंस को सोल कर पाऊगे आज हम करेंगे एस्टेट पीजीटी का एक्टोपिक एस्टेट पीजीटी का एक टोपिक करेंगे आपको पता है अपने प्रीवियस एयर पेपर दिखा या फिर आपने लास्ट एयर पेपर दिया हो तो आपको पता चल जाएगा कि आपके आपके पास इंटीग्रेशन के इंटीग्रेशन के फाइल कोश्ट आएवे थे और वो कोश्ट ऐसे थे ना कि मैंस आप लग जाओ या तो आपका सोलिशन नहीं करेगा आपका फाइनल अंसर आपके जो आपका आपके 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 अप्शन में दे रखी हैं उसके साथ मैच नहीं होगा आपके 15-20 मिनेट्स फाइव कोश्ट भास बसे इसके आपके बदाएं कि आपके पास मैंट्स की सिंस्टी ऊशन आते हैं आपको सिंस्टी मीनेट्स ही इसके आपने तर्डिश दो सिंस्टी मिनेट का रखपन छी जो opened ultim x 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 वोलीस फॉर्मूले का पतावना चाहिए कि वोलीस फॉर्मूला खुद दर के हैं उसके बाद मैं आपको बोलती हूं कि यह कोशन्स इस टाइप के कोशन्स आप फाइव सैट्मिन में कर दोगे देखो कहां 3-2-4 मिनट्स लग रहे थे आपको और आप क्या गरोगों को 5 सैट्मिन में कर दोगे कंप्लेट कर दोगे इससे आपका पेपर मिंस आप जो यह इंटिग्रेशन की कोशन्स है उसको आप जल्दी सैट्मिन करोगे तो फिर क्या होगा आप दूसरी कोशन्स को ज्य इसका इंटिग्रेशन करना है एन आपके पास even हो और हो कुछ भी हो और इसके साथ साथ अगर आपके पास sign की जगे पे अगर कोश देखा हो तो उसका भी formula क्या है? सेम है means क्या है अगर आप यहां नहीं कर अगर आप इसके लिए अलग से लिखते हो जीरो टू पाइब बाए टू पोस्टेस्टी पावर एन एक्स दी एक्स उसका formula भी क्या है आपके पास सेम है तो देखो इस formula में क्या है कि k इंटू n-1 n जो आपके पास पावर दे रिख ना तो यह 0 न अची ना क्यों अची यह नेगेटिव पावर नेगेटिव पावर के लिए हम सोल नहीं कर रहे हैं वह लिए फूर बोला किसी लिए डिफाइन है and belongs to n के लिए तो अब क्या है यहां क्या हो जाएगा के इंटू n-1 n-3 इंटू क्या है आगे चलते जाओगे कहां तक जाओ möchte को कहां जाकर 1바ug को ऐंची लास में बन है तो भी आपको क्टो करना जाए आगर लारी अपके पास निच्तिता यह भूड को सब्गर सब्सक्रावं जाए यह तो यह तो आपके पास यह यह तो वैलिए गूस आइग तो तो पहलना तो यहीं तो नहीं ना य आपको सिर्फ positive तक रहना है, तो इसलिए कि यह और अपन में क्या है, denominator में क्या दिखोगे, n into n minus 2, n minus 4, और यह भी क्या करना है, last में कहां stop करना है, 1 और 2 पर, उसके आगे आपको नहीं जाना है, और फिर देखो, इसको याद करने के लिए क्या है, कि आपको numerator में क्या करना है minus क्या करने है, numerator में 0 numbers को minus करना है, means 1 से start, 1 के बाद odd number कुम सा है, 3, उसके बाद 5, उसके बाद 7, और से सरते सायो के, और यहां क्या करना है, denominator में क्या करना है, even number को minus करना, start किसे करना है, start N से करना, जो आपके पास यह Just notice that, 4 और आगे 1 and 2, यहां तर जाना है, अब यह k क्या है, k हमारे पास क्या है, कि pi by 2, if n is even, अगर आपके पास यह n is even है, तो क्या करोगे आप, जो यह सारा आपके पास यह आया है, यह जो भी आपके पास fraction में number आएगा, उसको क्या करता होगे, उसको pi by 2 से multiply करता होगे, and if n is odd, then we can put k is equal to 1, तो यह था आपका world, इस formula, चलो हम quotient discuss करते हैं, कि quotient कैसे हम 5 seconds में cover कर पाएंगे, complete कर पाएंगे, तेखो friends, अगर हमारे पास यह हो की sign x की power 6 है, उसका integration करना है, limit आपको याद रखना है, 0 to pi by 2 होनी चाहिए, उसके लिए आप 5 seconds में कैसे करोगे, देखो, k means, यह क्या है पाप 6, then pi by 2 into 6, तो 6 minus 1, 6 minus 3, 6 minus 5, and आपको 6, 6 minus 2, 6 minus 4, and 6 minus 6 करने के बाद आपका अंसर क्या जाएगे, जीवा जाएगा, तो हमें यहीं यहीं तक रेना है, क्या होगा आप, pi by 2, and equal into 5 into 3 into 1, and यहां से 6 into 4 into 2, तो आपका अंसर, कितने seconds लगे हैं, count किये, और वह तो थोड़ा सा मैं explain करने के लिए कि power क्या है, 6 है, A1 है, इसलिए pi by 2 रखे, आपको यह सब याद हो जाएगा, अगर आप ऐसे-ऐसे questions, अगर आप practice करोगे इन questions की, तो आपको यह formula याद हो जाएगा, और उसके ब आप इस method से, आप क्या कर सकते हो, आप उपने answer को verify कर सकते हो, आप उपने answer को verify कर सकते हो, 5 seconds लगे में कोई ज़्यादा time नहीं है, इससे आप क्या कर सकते हो, उपने answer को verify कर सकते हो, कि आपका answer correct है या wrong है, अभी देखो, अगर आपके पास integration 0 to pi by 2, cos raised to the power 6x dx आजे, तो उस आपके पास same answer होगा, sign और cos में कोई difference नहीं है, same answer होगा, अगर चलो एक लिए पर चलते हैं, जिसमें क्या हो power, ये even power थी, उसके बाद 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 और और ये आपके पास क्या था, वोलिज फॉर्मूला था, और आपके पास अगर इसकाइप की पोई आजे हैं, कि sign क इसके पावर M है, और cos की पावर N है, तो उसके लिए क्या करेंगे हम, उसके लिए वोलिज ने एक और फॉर्मूला दे रखा है, हम उसके बारे में भी पढ़ेंगे, तो ठीके अब पहले हम करेंगे, ये even power है, odd power के, कि odd power को भी कैसे हम, means, उसमें कुछ चेंज नहीं करना, इसके लिए को किसे रिप्लेस कर दोगे, निस 5Y को किसे रिप्लेस कर दोगे, 1 से, and formula are the same, देखो friends, अगर हमारे पास integration course देखो, course देखो 5XDX आजाए, और आपको पता, लिमिट कहां से कहां तल जाएंगी, 0 to 5Y2, तो यहां क्या आजाएगा, आपको बता के 1 है, उसके बा power है, power इसमें क्या करना है, क्या minus करने है, odd numbers, odd numbers means 5-1, 5-3, and 5-5 is equal to 0, हम वो नहीं लेंगे, अपकों क्या करना पढ़ेगा, पहले 5 रखोगे, और उसके बाद means n into n-1, n-2 means 5-2, 5-4, तो यह आपके पास जा है, final answer आगे, 4 into 3, 4 into 2 upon 5 into 3 into 1, यह जो आपके पास answer आए, यह आपके पास final answer आए, means 8 upon 15 answer, बता कितना टाइम लगा, अगर आपकी practice हो जाएगी, आप इसको 5 की वजाए, 4 या 3 seconds में भी कर लोगे, मिन आपको लिखने की जरूरत नहीं पड़े, आप सब का explanation अपने mind बे करोगे, और उसके बाद में आपको तो answer दिखाई देगा, options दिखाई देगे, कि कौन सा option correct है, आप point pick करोगे, और next question को देखोगे, और next question क्या है, अभी देखो, अभी हमने ये discuss किया है, अभी हम क्या करेंगे, अभी हम इस के formula को देखेंगे, ये formula की वालेज ने क्या बोला है, कि इस type के questions के लिए हम कौन सा short trick use कर सकते हैं, वो हम देखेंगे अभी, देखो friends, वोल इस formula गा, second type हम हम discuss करेंगें, कि second type में क्या बोल रखा है, उन्होंने कि कौन सा formula, किस की short trick बता रखेंगे, वो सब हम देखेंगे, क्या है, integration, 0 to by by 2, sin raised to the power mx into post raised to the power mx, उसका formula क्या होता है, उसके formula में, जैसे कि आपने desk में क्या था, उसका भी क्या है, k into, क् अब यहां आपके पास क्या है, numbers क्या है, n, m और n है, और यह किस में belong करने चाहिए, natural number में, और उसके बाद क्या है, दो है, तो same procedure करेंगे हम, क्या है, पहले क्या था, हमना पास एक number था, same, एक m था, या फिर n था, तो n में से क्या क्या था, और numbers को minus कर दिया था, यहां क्य क्या होगी, यहां m और n दो numbers है, तो दोनों में क्या था होगी, order number को minus कर दिया है, m-1, m-3, n, last में क्या थाएगा, जैसे last formula की तरह क्या है, one or two relative last one, और उसके बाद में क्या है, n-1, n-3, और one or two last one, उसके बाद में क्या है, यहां देखो change है, यहां change क्या है, यहां आपको पहले m or n का sum करना है, उसके बाद में क्या करना है, same procedure, कौन से number minus करने होते है, उपर, order number, minus करो, और निचे क्या होते है, even number minus करो, में से यहां, m plus and minus two, m plus and minus four, और क्या है, one or two तक आपको जाकर, यहां तो आपके पास last में 1 ना, यहां तो आपको stop कर देना है, और यह की value क्या पर इसमें क्या है, यहां क्या होना जीए, m and nr even, मिल्स बोथ, m and m, की दोनों क्या होने जीए, even होने जीए, अगर दोनों आपके पास even है, तो आप क्या करोगे, यहां क्या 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 करोगे, यहां क्या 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 4x dx इससे आपको पता तो चलिए होगा कि आप किसे रिप्लेस करोगे 1 से करोगे 1 into अब क्या है यहां 3 3 में से क्या करना है और नमबर माइनस करनी है 3-1 3-3 करती साथ आपका क्या जाएगा अनसर जीरुआ जाएगो तो आप 3-3 नहीं लिखोगे क्या है 4 4-1 4-3 अपों सम करोगे दोनों का दोनों का सम कितना हो जाएगा 7 तो क्या हो जाएगा 7-2 7-4 and 7-6 तो यह आपके पास क्या जाएगा final answer जाएगा अगर इसको क्या हो जाएगा 2 into 3 into 1 अपों 7 into 5 into 3 into 1 तो यह आपके पास क्या जाएगा final answer आपका जाएगा 2 upon 35 तो बताओ कितना time लगा आपको अगर आपको यह वीडियो यह लेक्चर पसंद आया हो तो जरूर लाइक बटन को प्रेस करना और उसके साथ आप चैनल को सबस्क्राइब करना क्योंकि मैं कोशिश करूंगे कि डेली आपके लिए एक वीडियो जरूर को दो तीन चैनल पांच जितनी होगी वो तो हो जाएगी बट देली एक वीडियो जरूरा कमेट और आपके लिए एक होंवर्ख है कि आपको पुछेंट करता है आपको answer कमेंट बोक्स में लिख रहा है कि आपका answer क्या रहा है integration 0 to 5 by 2 cos raised to the power 5x dx and integration 0 to 5 by 2 sin 7x into cos 2x dx यह दो आपके क्या है homework है DIY means do it yourself कमेंट बोक्स में इनके answer टाइप करते हैं